हलो आफ्रीबर्ट हे इस स्वागत आप सब्सक्राइब फार्मिंग स्विमिलेटर के एक और चिंगारी एपिसोड के अंदर लास्ट वाले एपिसोड में मैंने तुमसे अगा था कि मैं पीछे वाली जगा पर्चेस कर लो ताके में यहाँ पर चिकन कुप का बिजनस स्टार् यहां पर हमने इत्ती महनत करके देखो यहां पर कैनोला लगाया है अच्छा खासा यह उग भी गया है फर्टिलाइजर इसके अंदर अभी हमने दाला नहीं अगर वह दालते तो अभी तक तो पुरी फसल रेडी हो जाती मैं सोच रहों कि वह तीनों खेत को ऐसे डिज रहन 36 रुपय जो के ठीक है इसके अंदर मतलब इतना कुछ वो नहीं है बट एक दिन मैं अगर इंतिजार कर लूँगा ना तो मेरे पास में 16,000 रुपय आ जाएंगे क्योंकि लास वाले एपिसोड में हमने पैसिव इंकम का जुगाड किया था हमने दो दो सोलार सिस्टम लगा को आना चाहिए मतलब हर महीने का इस गेम में एक दिन मतलब एक महीना समझ लो और अच्छा खासा बड़ा होता है दिन चलो लेते कुछ लोन और पीछे की जगह को करते है पर्चेस ये भी अच्छी खासी रेडियो हो गई है वैसे अभी मौसम कौन सा चल रहा है ये तो मैं हम समझो ये पॉपलर ग्रास या ओइल सीट रेडिश ये इसको हम साल भर में कभी भी लगा से ते बस ऑक्टोबर के बाद नहीं अभी तो ऑक्टोबर ही चल रहा है खेर ज्यादा कन्फ्यूज नी होते है थोड़ा सा कर्ज लेते और फील्ड 49 पर्चेस कर लेते है और यहा है जगा का प्राइस मेरे को एक्जेक करने दो वर्ड मने एक चीज बताया आज हम si kan qp का बिजिनस टाट करने वाले फिर हम घोड़े रखेंगे घोड़े से क्या रीटर्न मिलेगा मेरे को वो तो नहीं पता जैसे गाए बैल यह रखेंगे तो दूद का अपने को tेंशन हो जाएगा मुर्गी से अंडे आ जाएगा शीप से भी बहुत सारी चीज़े वूल वागेरा वो निकल जाएगा तो जो अपने को रिटन देने वाले अभी सिर्फ वो जानवर रखेंगे हम और वो सारे जानवरों के अंदर सबसे बजट वाला जानवर आ रहा है मुर्गी क्यो अभी हमारे पास में 9000 रुपए हो चुके ना पटाफट से पैसे बॉरो करते बैंक से कितना रीपे नहीं करना बे पगले अब तो 4,000 बचे पतारी रीपे हो गया हो इतना सफिशेंट 54,000 तो एक काम करतो थोड़ा सा ज्यादा लेकर चलते एक लाक रुपए हम अपने पास और सब्सक्राइब का बटन दवा दो ठीक है ये जगा हो गई परचेज आ फटा फट से यहाँ पर अनिमल डीलर नहीं अभी हम जाएंगे अनिमल्स के इंदर यहाँ पर अपने को चाहिए चिकन सिकन का ये वाला जो घर आ रहा है ये 79,000 का आ रहा है बट इसके अंदर हम 360 म लगा दू कि 60 मुर्गी स्टार्टिंग में सफिशंट हो की डाइरे की 300 महर नहीं सकता क्योंकि अभी जानवरों को अपने को उत्ता जादा एक्सपिरेंस है नहीं इसलिए चलो एक काम करते हैं पहले हम इधर साइडे में एक मुर्गी का वो लगा देते हैं ये पहला मुर् कर जा सकते हैं अगर चिपका के लगाता ना तो हर चोटे मोटे काम को मेरे को बार बार घूम के आना पड़ता अब यहां पर हमारा पानी और खाने का ट्रक्टर लेकर यहां पर सीथा भर देंगे चलो फटा फट से अनिमल ना पर्चेस करते हैं यह वाली चिकन आ रही है प करके ना बातों कैसे लंबान कर देता हो मतलब एक दम कर चोड़ो वह सारी चीज़े तो मैं सोच रहा हूं ना कि 15 यह वाली चिकन और 15 यह वाली भर दू अब ऐसे क्यों करना है मेरे को नहीं पता बट चलो ठीक है 15 यह चिकन 15 यह चिकन पर पर्चेस कर लेते मेरे पास में 35 5000 डॉलर स्टील है बीबी और वीट मेरे पास में हैं इनको खाना देने के लिए तो मेरे को जाकर लेकर आना पड़ेगा पर्चेस करना है भाई मेरे को यह 15 कितने की आ रही है 825 डॉलर की वेरी नाइस कर लो इसको फटा फट से बाय कर लेते वाई आगी आगी मुर्गी मेर कैब मैं मुबारक हमारी मुगरी आ चगी है कर दो Capitol लो तेन्जन मतलो ठीक है 15 यह वाली भी में पर्चेस कर लेटा है तो मुबारक मुबारक और बहुत सारी मुगरी यह बाकी के सभी चिकन गाए 12-3-4-56-7-8-9-10-11-12-13-14 14 ही मुगिये हैं यहापर पंदरा थीक है इसके अंदर एक बारी में पंदर चिकन नहीं तीस चिकन अलरेडी फुल पता रहे पता नहीं ऐसे क्यों कुछ ग्लीच हो गया क्या चलो ठीक है देखते है कुछ देर बाद इसके अंदर ना थोड़ा सा इसको दस कर देतो ठीक है यह वाली मुर्गी 10 कर लेते हैं और जो उपर की मुर्गी है इसको 20 कर लेंगे इदर साइड में ठीक है 20 सफिशन्ट होगा और 20 से ज़्यादा हम कर भी नहीं सकते अब चेक करते हैं एक बार यहाँ पर हाँ देखो यहाँ पर खिती सारी मुर्गी आ गई है अब जाकर इनका वीड लेकर आते हैं वैसे लास्ट एपिसोड में हमें एक जगा का काम कर रहे थे मेरे को वह भी जग करना है वहाँ का काम कंप्लीट हुआ है यानि यहाँ का काम कंप्लीट हो गया है या फिर स्टिल कुछ बचा हुआ है इदर का मेरे को ने लगता, नहीं पूरा तो हम ने काम complete कर लिया, एक बार उदर जाकर cross check कर ले तो, field 39 थी है, field 39 पूरी टकली हो चुकी है, बागी है जो बीच में line बनी है, यह field, ओ नहीं, ओ नहीं, यह हमारी field है, इसके उदर field 36 है, यह field 36 है, अभर यह अतना काम बचा हुआ वो हमने बीच में से इसको स्टार्ट करके दे दिया था ना इसलिए रहे गया था चलो आज अपने को और साथ हजार डॉलर आ जाए गए का हुए निकल यहां से वरकर कोई देरों में काम करने के लिए भी हम खुद मैनुली करने ने बैठने वाले काम बस ट्रेन ना आ जाया वरना ना इतना गंदा डैमेज पड़ेगा अपने ट्रैक्टर को और ये पीछे वाली मशीन को कि मैं बता नहीं सकता देखरो किती जादा बड़ी फिल्ड स्टील बची हुई थी यार कितनी ज्यादा और यू रेड़ी फटाफट से काम कंप्लेट करना और मेरे को बता ना मैं कॉंट्रेक्ट के अंदर जाकर चक कर लेता हूँ कितना हुआ फिल्ड 39 69 परसंट ही कंप्लेट हुआ है 40 परसंट 30 परसंट बचा फिल्ड 10 पर अपने को काम करने के कल्टिवेशन के 10 000 रुप ए मिल रहे हैं रूक को चेक करने तो फिल्ड 10 actual में है कहाँ पर नजदी की होना चाहिए या फिर कहीं कोने में है यह है फिल्ड 10 परी नाइस मैं यह काम ले रहा हूँ क्योंकि के काम है उसके अंदर ज्यादा ट जाएगा बागी का पैसा पुरा जेब में फ्रीफंड का मनी आ गया यह का करना है बाई कल्टीवेटिंग का माशीन कितनी जादा बड़ी लग रही है इसको बोरो आइटम्स कॉंट्रेक स्टार्ट ठीक है मैंने दो दो कॉंट्रेक ली लिया गया अरे बाई यह चार सो वाला कौन सा कल्टीवेटिंग का काम आ गया फिल्ड 21 पर चलो ठीक है रिटन में देख लेगे पहले इसको था हम कंप्लिट करते हैं बहुत जादा बड़ी मशीन है बाई यह बड़ी और यह ट्रैक्टर ना बहुत जादा पाउरफुल है और इसका कंट्रोल मतलब सामने से टाय मूड रहे हैं पता नहीं यह फर्स टाइम में इस टाइप का मैं ट्रैक्टर दे कर रहूँ वरना हर गाड़ी का ना सामने से टायर मूव होता है चलो ठीक है अब तो एक काम कर यहां से अरे यह यहीं पर क्यों खोल दिया यह बंकर और आ बंकर दे कित्ती जादा बड़ी हो में पीछे मशीन देख रहा हूं आगे ले ले तो मैं थोड़ी सी मशीन बंकरो बे मशीन बन करो अभी काम नी करना इसको पहले मैं यहां से रोड़ पे निकालता हूँ और अधर साइड में आए चैस अपने को जाना होगा यह सब हम इस साइड में अपने को जाना है सा नाशा कर लिया है आज गेम ने इसके अंदर ने में को ऐसा लगता है कभी-कभी ना थोड़े बहुत बग्स होते है गेम के अंदर और आज का एपिसोड मैंने स्टेरिंग वील के साथ में इसलिए रिकॉर्ड नी किया क्योंकि अपने को उतना ज्यादा स्टेरिंग वील का वर्त है मैं इसको ना बस यहाँ पर ऐसे सेट कर देता हूँ ताकि यह अपकी बार ना कोई भी कॉर्णल ना छोड़े और हर एक चीज ना पूरी प्रॉपर कम्प्लिट कर दे ठीक है वर्कर आया है काम करने के लिए या फिर हाँ आगया आगया चलो ठीक है मैं एक बार बस इसको चेक कर लेता हूँ फिल्ट 39 88% कम्प्लिट वहाँ से 7800 डॉलर अभी अपने को आ जाए गया अभी पहले जाना है छोटा सा वो पैलेट्स उठाने के लिए एक मशीन थोड़ी सी लीस पर लेनी है क्योंकि अपने को खाना भी तो मुर्गियों को खिलाना होगा और खा जगा छोड़ देगा में को ऐसा फिल आ रहा है चलो एंड में अगर कोई चीज छोड़ भी जाएगी ना तो यह हम ही कर लेगे आज का तो पूरा दिन लगने वाला इसको यह काम कम्प्लिट करते हुए आ गया हम अपने खर छोटा वाला ट्रैक्टर हाँ यही वाला ट्रैक तो अपना सामने का वेट है इसको भी इधर ही ड्रॉप कर देते हैं बाद में जब लगेगा ना यही से उठा लेके अपने को अभी अपने सारे टूल्स को भी ना एक जगा रखना है ठीक है और मेरे को एक चीज चेक करने मेरे पर अभी कर्स कितना चाड़ा हुआ हुआ है एक लाक सतर हजार का कर्स हम पर चोड़ा हुआ है कोई बात है नहीं सारा का सारा पैसा मैं रिकावर कर दूगा एक ही बारी में एक ही बारी में नहीं दीरे दीरे करके रिकावर कर देंगे ठीक है दिन पर दीर नहीं यह गेम काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग होती जा रह बट जैसे जैसे experience आता जाएगा हम adjust कर लेंगे अपने को यह चाहिए वेट उठाने के लिए क्यों पता है क्योंकि इसके अंदर ना मैं सारा सामन लोड करने वाला हूँ यह कितने का आ रहा है वैसे पैलेट फोक 800 डॉलर का कस्टमाइस क्या ही कर लेंगे इसको lease करूंगा तो नहीं lease नहीं यह अगर सस्ता आ रहा है तो मैं purchase कर लेता हूँ ना इसको या फिर एक बारी में थोड़ा सा बढ़िया वाला ही उग नहीं बट बढ़िया वाले इदर देखर हो कितने ज्यादा बड़े बड़े है इसके अंदर ना अलग-अलग type के बट मेरा ना वो उठाने के लिए देखो मैं तुम्हें attach करके बताता हूँ I guess यह tractor को connect नहीं होता है इसकी कोई और machine आती है इसके hooks एक बार चेक कर ले तो इसकी कोई और machine आती होगी मेरे को जड़ा machine चेक करने दो यह तो 50,000 की 30,000 की 64,000 डॉलर बहुत ज़ादा मेंगी नहीं है तोड़ करना है कितना लीस का जाएगा अपना चलो ठीक है 25 रुपे ले रहा है लीजी कर लेते हैं इसके बागी अपने पास में यह भी पड़ा हुआ है तो इसके लिए जब पैसे आ जाएगा तो गाड़ी खरीद लेगे टूल आ गए हमारे पास में वह सारी चीजे नहीं आई जि इसके लिए एक पैलेट काफी रहेगा मेरे साब से इससे जादा अपने को नीड नहीं होगा है ना कहा गया पैलेट वर इस पैलेट अधर साइड में याली मशीन को सीथा अटेच करके टाटा वाई वैसे देखो गाड़ी तो हमने वो कर ली यह तूल अपने को आप काम में आएगा एक काम में दो काम उगा बाई चलो कनेक्ट हो जा नहीं हो गया तू भी करेक्ट नहीं होगा गया अब फाइव मिनिट लेटर वैसे अभी जस्ट नोटिफिकेशन आया फील्ड 39 का काम पूरा कंप्लीट हो चुका है पैसे कलेक्ट और यह रही वह फील्ड 39 चलो का काम पैसे आगए भाई 30,000 डॉलर हो गई अभी मैंने एक दो मशीने थोड़ी सी गलत रेंट कर लिया था तो दिक्कत हो गई है अरे कहा चले गई इतनी सारी मशीने आगई मेरे पास में हाँ यह वाली मैंने 6000 पर डे की गलत रेंट कर लिया था इसको उठाओ कैसा साला समझ में नहीं आ रहा है सारी चीज़े दिमाग के ओपर से जा रही है हिमत नहीं आरनी बस मैंने अभी न यह बड़ा सा ट्रेलर रेंड कर लिया हूँ इसके ओपर आ जाएगा बट इसके ओपर रखने के लिए भी न अपने को मशीन की तो जरुरत पड़ीगी न वो फोकलिफ्ट है उसकी तो जरुरत पड़ना ही है चलो ठीक एक बाद ट्राय कर लेते हैं नहीं नहीं किसाने तो धड़ी बाद दिक्कते आ रही है कुछ टाइम की बात है या फिर मैंने ट्रेक्टर ही गलत लिखकर नहीं आया हूँ चला ठीक है वेरी नाइस ये तो कनेक कर लिया मैंने इसको कैसा रखू उठा कर इसके उपर इससे अगर नहीं उठाना तो मैं गेम बन करके भाग जाओंगा मैं बता रहा हूँ ये वाली मशीन से भी अगर नहीं उठा तो दिमाग खराब हो जागा भाई मैंने बहुत सारे पैसे इसके अंदर दाल दे हूँ कौन सा टास कंप्लीट कर रहा है ये बार बार मेरे को पहले ये रखने दो इसके उपर उसके बाद में देखते है इसके अंदर तो ये अटैच होई जाएगा इसकी ऐसी कि तैसी कर लिया मैंने अब होगा ला भाई अब होगा ला इतिनी सिंपल सी चीज थी बाट जैसा दिमाग लगा रहा हूँ एक घंटे से नूपता की पूरी मैंने आज हदे पार कर जेओ खेर कोई बात नहीं कोई बात नहीं शुरुआत है होता रहेगा होता रहेगा यह रख लिया हम पर ने इसको इदर बस गाड़ी रिवास करना है काम कम्पलीट भाई काम कम्पलीट इदर आके इसको मैं बैल्ट से बांद देता हूँ और ना दिक्कत नहों जाए है ना कई यह गिर पड़ गया तो फिर बताव यह कौन सा बैल्ट है समझ भी आगे अब मेरे को चीजों को कैसे लोड करना है वैसे आटो लोड वाला भी फीचर होता है मेरे को पता है वो बट उसके लिए मेरे को अलग से मॉड्स दालने पड़ेगे और मैं गेम को ना ओरिजिनल रखना चाहता हूँ क्योंकि उसके अंदर ज्यादा मजाता है वट अभी एक चीज ये भी देखनी है क्या इसी के उपर रखे रखे क्या मैं इनको डारेक्ट खाना खिला सकता हूँ क्या क्योंकि ये भी बहत बड़ा अभी टास्क होने वाला है डारेक्ट ऐसे ही खाना खिलाने का बट चलो ठीक है अरे आटोमेटिक बस यहाँ पर लाके खड़े कर दो देखो यह खाना खुद बखुद चला जा रहा इसके अंदर पूरा माल भाई किता सारा माल मैंने लोड कर दिया मुर्गियों के अंदर कुछ अपने को करने की जरुरत नहीं बस ट्रेलर को उसके उपर से लेकर जाना है पैलेट तो भाई यह पूरा का पूरा खतम हो गया जितना हमने वीट लेकर आया था बट इनका ना खाना भी बहुत दिन तक तो कम से कम दिक्कत नहीं रहेगी देखो अभी 24% पड़ा होगा है मैं यहाँ पर लाकर बस गाड़ी ऐसे रुख दिया ना तो यह खाना आटोमेटिक चल का मुझा भाई थोड़ा और करीब शेय से लेना पड़ेगा आएगा देखो थोड़ा सा करीब से लिया पूरा खाना खतम पूरा टोटल अब इसको इदर खड़े कर देते हैं मेरे को खाना चेक करना अंदर कितना हेल्थ है इनकी हेल्थ अभी सबकी ना 0% बताएगा क्योंकि अभी अभी कुछ टाइम के बाद में देखना ये जब खाना अगरा इनका कंप्लिट हो जायागा ना अच्छा इदर भी जितनी कम पहले 14-15 मुर्गे बता रही थी है पूरी की पूरी वापस आ गई है ठीक है और इदर साइड का खाना तो मैंने पूरा का पूरा फुल कर दियो अब प पैलेट का टेंशन भी पर्मेनेंटली सॉल हो गया कोई भी चीज के अपने को दिक्कत नहीं होगी जो भी चीजे हमने लीस की थी फटाफट से इसको यही से खड़े खड़े ना मैं रिटन कर देता हो गया अपना काम क्योंकि अभी और तो मेरे को नीड नहीं है जब और ज पैसा लगेगा हम तुरंत लोन ले सकते तो अपने को कोई भी चीज का ना फिर प्रॉब्लम नहीं होगा कहा गई वो बैंक जितना भी ता पूरा का पूरा रीपे कर दे तो आठ हजार चल ठीक है और ले ले तू अब देखना एक लाग सतर हजार से सिर्फ वन लैक पैसे जारा इसको ना थोड़ा सा अलग से वो करके इसको समझाना पड़ेगा कि भाई ऐसी बात नहीं ठीक है तुमको काम करना है बहुत जादा पहले ना मैं अपने वर्कर को ऐसे स्ट्रेट जाने के लिए बोल रहा था अब ऐसे हायर करके मैंने इसे छोड़ जाओ लेट है पता नहीं सो पाऊंगा या नहीं चेक करते एक बार येस हम सो सकते हैं टेंशन ही नहीं सो कर सुबह आट बजे अराम से उट जाएंगे इतनी देर लग रही है उठ जाए प्रोपर्टी इंकम 4400 आ गई है देखो दिन निगलते पाई 5000 और इधर पाई साहब कानूला उग फसल को हर्वेस्ट कर सकते देखो इधर सेट भी किता रेडी हो गया मैंने क्रॉप्स डिस्ट्रक्शन ना सेटिंग के अंदर से आफ कर दियो मैंने चाहतो अपने क्रॉप्स सारे के सारे खराब हो जाए इधर खाना है ना इन लोग औरे मुर्गी के अंडे आ गए वरिदा इस खाना इनका बहुत बढ़िया इधर भी खाना है ना खाने पानी का तुम लोग टेंशन मतलो खाना पानी तुमको अनलिमिटेड मिलता रहेगा बस मेरे को तुम लोग की हैल्थ चेक करनी है मेरे को हैल्थ बता तुम देखो इनकी पहले हैल्थ जीरो बता रही थी अब स हेल्थ 100% रिप्रोडक्शन 50% पे चल रहा है प्रोडक्टिविटी 100% एग इसने 49 पीसे 49 पीसे अभी तक मुर्गी ने दे दिया है मैं क्या घुरू क्या हो गया तेरे को है क्यों भाग रही थी इदर से उदर इदर थोड़े से अंडे है और इदर साइड में थोड़े से अंडे है ना मेरा मन कर रहे है क्या हमारी चोटी वाली गाड़ी है मैं उसक अंदर अंडे लेकर जाकर बेकरी के अंदर सैल कर गया हूँ बट कौन सा वाला बंदा अपने को कितने पैसे आ रहा है यहां पर पैसे ने पर एक रहा है restaurant के अंदर ही मिल रहा है और fast food restaurant अपने को ढूणना पड़ेगा अप एक hotel तो ये लग रही है इदर top में red marble bowling restaurant इसके पास में जाकर एक बार check करते हैं अगर यहाँ अपना काम ने बना तो ये तो johnson's market तो ही अपना अल्रेडी ये full टकाटक काम कर देगा अपना और आज इतने एपिसोड बाद हम पहली बार इस car को चलाने वाले जब से नई वाली farming simulator 2022 की series start विए ठीक है तब से मैं इसको ये वाली गाड़ी को बैफ फर्स टाइम चला रहा हूँ चलो कम से कम इसकी तो speed है 1780 की speed में ये तो दोड रही है इसको ये पर खड़े रखता हूँ और इसके अंदर ना सारे अंडे लोड कर लेंगे बट अंडे हाँ चलो गिरेगा तो नहीं न बाई गिरेगा तो फिर दिक्कत न हो जाए कैसा बांदूँगा मैं इसको आ तो नहीं रही है इसके अंदर खोड़ा ऐसे करके अगर छोड़ दूँगा तो आ जाएगा यार आ जाएगा या फिर बीच में बीच में तो नहीं आएगा इधर साइड में देखना पड़ेगा कई हाँ चलो एक ट्रे इधर आ गई इसको मैं लॉक कर देता हूँ हो गया टेंचन कतम सिर्फ अंडे नहीं उठा सकता मैं हाँ से सिर्फ अगर अंडे भी उठा सकता तो मस्त काम हो जाता और ये वाली ट्रे को न ऐसे रख देगे है यह ना ये लो दोनों जगा बेल्ट लगा दिया वरी नाइस लेट्स गो आज हमारा 4000 का फाइदा होरे वाला है पीछे की गिरना जाए यार अंडे निकल के इसमें मूव हो रहा है पीछे से अंडे टूटे गे तो नहीं ना जहां तक मेरा ख्याल ये अंडे टूटेंगे तो नहीं लट इस दगो बहुत दोड़ रही है बाई ये कुछ जाद ही दोड़ रही है ये गाड़ी तो अपनी सीधा 120 की स्पीड में भाग रही है भाई खूब तेज दाड़ी है कुछ जाद ही तेज जारी रुख जाओ इतना भी दूर नहीं जाना अपने को आगे से अपने को बस लेफट वाला टन लेना और सीधा रेस्टोरेंट पहुच आना है फिर बहुत सारी चीज़े धीरे करके मेरे ना समझ में आरे बाई काफी सारी चीज़े पहले मेरे को कुछ भी नहीं पता था इस गेम के बारे में बट जैसे जैसे मैंने गेम को टाइम देता गया चीज़े सीखता गया और अबना मेरे को काफी जादा मज़ा रहा है मतलब मैं खुद परसनली इंजॉय कर रहा हूँ यह सारी चीज़े क्योंके पहले गेम की बेरे को जीरो नॉलेच थी कुछ समझने आता था सब सर के उपर से जाता था चलो भाई आचुके हम अपने रेस्टोरेंट क्या यह यहाँ पर बिकेगा I guess बिक तो जाना चीज़े बाई या फिर मेरे को इससे ऐसे निकाल कर रखना पड़ेगा निकाल के तो नहीं रखना पड़ेगा गाड़ी के अंदर से ही काम हो जाएगा बटना यह वाले रेस्टोरेंट में नहीं बिकेगा इसको बेकरी में जाकर अपने को सेल करना पड़े या कोई दिक्कत की बात नीचले ये देखो अपना वरकर फिर खड़ा हो गया कि वहाँ पर या फिर काम कर रहा है यार ये बड़ा ना आल सी वरकर है धंग से काम ही निकर रहा है देखो सामने गाड़ी लेकर खड़ा हो रुख जा मैं बस अंडे दे कर आ रहो तिरे को बतातो तो तेरे को ला मैं काम से निकाल दूगा कोई दूसरा वाला वार कर ढून के लाएंगे और उससे काम कराएंगे बाई आ गए हम जॉंसन्स मार्किट चार हजार रुपे मिलेंगे अपने को यहाँ पर अरे खुद बाखुद कट गए पान सो एककी सोल्ड है पान से एककी सुरुपे मिले बस मैंने यहाँ पर लागे खड़े किया कुछ करने की ज़रती नहीं बड़ी अंडे मेरे इसमें से गायाव हो गए चला ठीक है कोई बात नहीं अब समझ में आ गया है मेरे को कि हमें क्या करना होगा मुरगिों के फार्म को अच्छी से मेंटेन करने के लिए और बड़ी अथरीके से मुरगी का बिजनस स्टार्ट करने के लिए या फिर डेरी प्रोड़क के लिए मुरगी का तो समझ में आ गया अब अपने को गाय और बकरी का जुकार करना पड़ेगा बागी तो टेंचन नहीं बागी सारी चीज़े एकदम बड़ी यह तरीके से चल रही हो वरकर यार तू एक काम गर मेरी कार को ना तू अधर घर लाकर छोड़ दे ब्रदर मैं आज काफी जादा ठका ठका हूँ तो आज अब मेरी कार आराम से चलाना ठीक है मैं घर जा रहू ह अपने मेरे मुर्गियों को देखूंगा मैं जाकर फिर अभी अगले एपिसोड में हम यह कैनोला भी निकाल लेंगे उख जाएगा तब और फिर गाय का मतलब दूद वागेरा का बिजनस स्टार्ट हो जाएगा मुर्गियों का तो बिजनस चली रहा है और इसका ऐसी रहन करना यहां पर सारा डेरी प्रोड़क वो और घोड़े का फाम पिग्स वागेरा शिफ वागेरा यह सारी चीज़े कर देगा है न यह वाले आइलेंड औरे मैं जाकर आये यह लोग ने फिर अंडा दे दिया क्या बात है एक टाइम में अब हम ज्यादा अंडे लेकर जादा जादा अंडे लेकर जाएंगे हम 6,718 रुपे हो कह है अपने पास यहां क्या चीज के बारे में बता रहा है बिल्ड मोड मैन्यू अच्छा यहां पर मैं सारी चीज़े अपने हिसाब से बिल्ड कर सकता हो ना मतलब जगा मेरे को फ्लैट चीज़े और खाबर चीज आयो हो चैनल पर इंजोई किया तो प्लीज इस ने चैनल पर आने वाले है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रहना अपडेइट के लिए इंस्ताग्राम पर फॉलो कर लो शारी चीजों के लिंग तुमें नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो चेक जरूर कर कर दोतो है कुछ देकंडर कर दोतो है।